राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि लिंग, जाति और अन्य भेदभाव के बावजूद प्रत्येक नागरिक को सशक्त बनाने के लिए सभी प्रयास किए गए हैं। राष्ट्रपति आज नई दिल्ली में सर्वोच्च न्यायालय की वार्षिक रिपोर्ट जारी करने के दौरान आयोजित कार्यक्रम को संबोधित कर रही थी। उन्होंने नारी शक्ति का भी जिक्र किया। इस अवसर पर कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल और Supreme Court के मुख्य न्यायाधीश DY Chandrachud ने भी संबोधित किया।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने Supreme Court में आयोजित कार्यक्रम में हिस्सा लिया। कार्यक्रम में राष्ट्रपति ने सर्वोच्च न्यायालय की वार्षिक रिपोर्ट 2022 और 23 जारी की। इसके साथ ही उन्होंने सर्वोच्च न्यायालय की ई-पहल का शुभारंभ, virtual justice clock, Hindi ESCR और फास्टर संस्करण 2.0 को भी लॉन्च किया।
We celebrate the values enshrined in this founding document and rededicate ourselves to uphold them in the day-to-day life of the nation. What are these values? They are justice, liberty, equality, and fraternity, which are specially highlighted in the preamble. These are the principles on which we have agreed to conduct ourselves as a nation. All possible efforts have been made to empower every citizen, irrespective of gender, caste, creed, and other distinctions. That is why India has had people from highly varied backgrounds occupying high offices and excelling in various walks of life. If we consider gender, for example, the offices of the President, the Prime Minister, and the Speaker of the Lok Sabha, among others, have been held by women. Though their numerical strength is in legislative bodies was less, the long-awaited Nari Shakti Vandan Abhiyan will increase their proportion too.
हमारे आसपास देश आजाद हुए थे, पाकिस्तान हमारे साथ ही आजाद हुआ, श्रीलंका पहले हुआ लेकिन डिस्टर्बेंस, नेपाल में डिस्टर्बेंस, म्यांमार में डिस्टर्बेंस, बांग्लादेश भी कोई ठीक दिशा में चला हुआ ऐसा नहीं है। लेकिन हम क्यों ठीक दिशा में चलते रहे, उसका एक ही बड़ा कारण है कि हमारे पास लिविंग डॉक्यूमेंट था, कॉन्स्टिट्यूशन, जिसको आज हम मना रहे हैं संविधान दिवस के रूप में, जिसके कारण हमारी ताकत भी आगे बढ़ी, संसार में भी हमारी ताकत आगे बढ़ी, संसार के देश भी हमारा लोहा मान रहे हैं। कई ऐसी परिस्थितियां आई जब लगा क्या डगमगा जाएंगे, लेकिन हम नहीं डगमगाए। उसका एक ही बड़ा कारण है, वो है भारतीय संविधान।